यूटूब चैनल सस्क्राइब क्लिप दी वेल अकॉन लाइक कमेंट शेर उन्होंने सोचा कि यह उसमा बिलादन के ओला यह इनको सीट यहां कैसे मिल गई तो उन्होंने एरहॉस्टरस को कहा कि मैं मेरे लिए कोई और जगा का इंतिजाब कीचे यहीं बैठना हो दो घंटे दस मिनट का एलान हुआ हम बैठे चले चुकि पुरा मेना मेरा गौवा में ही गुजरता हुआ हम बैठ गए हम सोचे पतला से ला आत्मी बैठ जाते हैं एक कोने में हमको क्या पता कि भई यह इतना अंदर से जल नहां है भूंड रहा है कबाब ब बैठ गए वो उसके बाद उनको नीद आ गई कम से कम पॉन घंटे एक गंटे तक सोया रहा बंदा गुरुजी हमारे सोते रहे तो इस पीट में मैंने सोचा क्या करो खुरान पढ़ने लग्या मैं एक डिड़ दो पारे मैंने पढ़ लिए इस पीट में हाथ में तस्भी के दाने तो वह महिलाने लगा वैसी ताइम पास हो जा वहाँ पर और क्या कर सकते हैं आप ना तो कुछ नजारा कर सकते हैं ना तो आप ज़्यादा किसी से बात कर सकते हैं वेरक है जब मैंने ये हिसाम को किलियर कर दिया मैं यूई हूं तब से पौन घंटा एक गंटे तक व तो इसके दिल में देके मुझे इंसल्ट करने का कितना बड़ा वो सचा कि मॉल्वी सहाब सर पे टोपी है डाड़ी है कुछ जानता नहीं होगा एक तो इंग्लिस में सेंटेंस पूछते हैं खुद बहुत शर्मिंदा होके बैट जाएगा और मैं जीत जाओंगा मैं समझता ह यहीं उनका कॉंसेट होगा यहीं सोच होगे उनकी तो उन्होंने मसे पूछा वट्स योड़ने में वह इसा होती है इंग्लिश के ओपर आजगल कोई बोले ना आदिमी तो कहेगा वाई कितना बड़ा आथमी आखिया एक जमाना ऐसा था कि गाजियाबाद से हम निकले उनका यार हम दोनों ने अर्बी के अंदर कुरान पढ़ना शुरू कर दिया अलहम्दलिल्लाहिर अपनी फील का बादशा होता है बहर कैफ जनाब तो नोंने मुझसे यही सवाल किया अंग्रेजी के अंदर में हमने सोचा कि अगर मैं हिंदी में कहता हूं कि मेरा नाम अब नहीं हो तो बहुंत पता नहीं क्या कि कहेंगा अमने का दिस इस अब ईपन्र चान इस काल कौरान इंफरंट ऑफ पीपल इन डेहली मंत वर्मजान सीदा होके अबन रिजसान है लगता है तो है कम है लेकि लगता है इस पिचारे में तो उन्होंने कहा उसके बाद बैट कर म आपको पूरा याद है do you remember by heart all का मतलब आपको पूरा याद आपका दरम शास्तर मैंने का या I am able to tell you from the beginning to the end I remembered by heart मुझे याद है I can tell you मैं सुना सकता हूँ आपको बड़ा आश्चरी में ताज्यम में पढ़ा हूँ उसके बाद बड़ा पिलिस टेल में सम्थी अब देखिए एक इसलाम का एक हिंदू भाईयों का सबसे बड़े गुरू महान गुरू बलके हिंदुस्तान में इसलाम का सबस बल्मानों के दुश्मन है गलत फेमी देखिए कितनी बड़ी है उसके अंदर इसलाम के तहीं उन्होंने का प्लीस टेल में सम्टिंग मैंने खुरान करीम के एक द्वायत पड़े लेकिन मैंने भी पूछते मैंने का सर वाट्स और अथेंटिक गुक दरम शास्तरा अबने खाए सब्सक्राइब और नो नो एनिबोडी नॉट एबल टू मेरिमिंबर भायाट ओल इसको याद नहीं कर सकता जुमानी अमने का इस माई आधी गरन अभी परसन केंड लिमिंबर भाय हाट इसमोल पॉइस इसली रिमिंबर भाय हाट छोटे छोटे बच्चे इसल पहले से था हमने का शांति रपाई शुनम आगे पढ़ा मैं शांति रपाई शुनम दया बुलेश वलो लूप तव महीर चाप लाम शुनम भागवत किता सोल्वया ध्याय का दूसरा श्लोग वार पेचाना सुकर गया बलाट दू नो अबाट माई धरम शास्त्र मैंन कल की पुरान एफरीचिंग आई नौ तो वह बेशारा देखिया हो उसकी और ज्यादा उन्सियत पढ़ी मुझसे प्लाप प्लीस टेल में सम्थिंग वाट इस दे मिनिंग अप्ट मंतरा इसका मतलब क्या बताईए आप क्या जानते हैं डू नो मैंने का यस आई नो हमने का इसका टाइम क्या है मतलब इसको उतरित होने का टाइम क्या हमने का महा भारत के मैदान में जब अरजुन के हाथ से तलवार गिर गई थी श्री कृशन जी ने वक्त को उस ताइम को रोक करके कहा था अरजुन तलवार उठाओ जालिमों को मत छोड़ना लेकिन वहीं पर अर गुष् को येभी खाता श्री किरिशन जी कौन है पता है विश्नु जी के साथमा ओतायर आठमा ओता श्री रामचंडर जी आठमा ओतायर अतार का मतलब आसमान से जमीन पर भगवान का आना पूराई को रोकने के लिबाय दा व्रमस्वश्ययन और भवति भारता हमारे इंदु भाईयों का अकीदा है इस धर्थी पर कहीं पर भी कोई बुराई होती है तो इश्वर इंसानी रूप धारन करके आ जाता है और बुराई का नास करता है हाला कि इस अकीदे के अंदर में थोड़ी बहुत कमी है मैं उसके तरफ नहीं जाना चाता हूँ चुकि ये सीरत और अवतार का अकीदा है वे रहे कैफ हमने का कि श्री कृष्ण जी ने कहा अरजुन को ये अरजुन इस धर्थी के ओपर तुम किसी इनसान को अपनी जुबान से तकलीफ मत देना बुड़े को मासूम को लाचार को वेबस को मौका गरम था मैंने फौरण जड़ दिया वहाँ पर हिंदुस्तान के ओपर जो तशद्द हो रहा था हमने का सर श्री कृष्ण जी कह रहे है अरजुन को कि अरजुन अपनी जबान से किसी को तकलीफ मत देना मौम्मद अखलाग को बेचारे को तर्पा तर्पा कर मार दिया गया तकलीफ तो दूर की बात मार दिया गया उनके हत्या कर दी गई और भोबाल की सरजमीन पर दोनों जवानों को ट्रेंड से फैक दिया जाता है उनकी भी हत्या कर दी गई बिहार के सरजमीन पर मुझफर नगर के अंदर वहां पर अजीज पूरा के अंदर मुसल्मान बच्चों के पैरहाथ काटे गए मुल्क शाम के अंदर तीन हजार मुसलिम बच्चों के जिसम के टुकडे करके ट्रक के अंदर डाल कर सप्लाई कर दिया गया और उनके जिसम में तीर और जिसम में सुराक करके चर और लोहे को ढूंस करके उनको इस तरीके से खड़ा किया गया श्री राम चंदर जी के इस उब्देश के खिलाफ हुआ के नहीं हुआ असर बताई आप गुरू जी उसको और ये पता चल उसको ऐसा हैसास होने लगा कि ये सिर्फ गरंतों को नहीं जानता ये हालात के स्टेटस से भी बाकिए बला हाँ ये तो होता है वो लोग करते हैं वो लोग अपने भावनां में पहकर कर देते हैं जो हिंदुस्तान से बहुत जादा महबत करते हैं हमने का कि हिंदुस्तान से मुसल्मानों ने भी महबत की थी अगर हिंदुस्तान से मुसल्मान मुहबत ना करता तो आगरा का ताज महला आपको ना देता गिली किलाल किला आपको बनवा के ना देता खुत्म मिनार की बलंदी आपको ना मिलती डॉक्टर एपी जी अब्दुल कलाम आपको न देता अगर हिंदुस्तान का मुसल्मान हिंदुस्तान से मौपत न करता तो सर नीचे करके सुनने लगया बला और बोलिये इसका मतलब क्या हमने का सत्यम सदा सत्य बोलो जूट मत बोलो हमने का कि जो इंडिया के सबसे बड़े लीडर है गुरु वही जूट बोलते हैं उन्होंने का कि पंदरा लाक रुपए अकाउंट में आएंगे तीन साल गुजग है पंदरा पैसे तक नहीं पोँचे श्रीक रिश्न जी गरे जूट मत बोल ये पाप है जूट बोलना और यहां पर तो प्राइम मैनिस्टर साथ जूट बोलना है सत्यम के खिलाब जा रहे हैं जहां पर भी टोपी वाला नजर आया जहां पर भी डाड़ी वाला नजर आया फौरां कान खड़े हो जाते हैं बड़ी बेरहमी के साथ हिंदुस्तान की इस पवित्र गंगाज अपनी तैजीब के बीच में हिंदु भाई बहुत से लोग तशद्द पसंद है जालिम दुश्मन निगाँ उठा कर देखेगा तो तुम से कुछ नहीं बन पलेगा तुम अपने घरों के अंदर घुज जाओगे गेर वे रंग के कपड़े पहनने वाले जल्ला दो अगर हिंदुस्तान की पवित्र को इसकी इज़त औ आबरू को एक 1857 के अंदर किसी ने बचाई थी तो मुसल्मान थे सत्रह हजार की सत्रह हजार की कुरवानी देकर मुसल्मान उन्हें हिंदुस्तान की पवित्रता को बचाया था जालिम अंग्रेज से आज पी अगर इस देश को खून की जरुरत पड़े इस देश को जान की जरुरत पड़े तो मुसल्मान कफन पाथ कर तलवार लेकर मैदान में आएगा जालिम सुपर पावर ताकत का मुकाबला करने के लिए तैया रहे लेकिन हिंदुस्तान की इस पवित्र धर्ती पर किसी नापाग जालिम पहिरूपिय की कदम रखने के लिए कदम रखना गवारा नहीं करेगा मुसल्मान वो है आज भी हिंदुस्तान से महबब तका लेकिन तुमने मुसल्मानों को हरासमेंड करने की कोशिस की तुमने मुसल्मानों को अपने धर्म शास्तर से खिलाफ हटकर नफरत फैलाने की बात की आज तुमने हिंदुस्तान की मुसल्मानों की शर्यत को बदलने की बात मुसल्मानों की शर्यत नी तुमारा धर्म गुरू अंतिम संदेस्टा लिंक चिदी शिखाहिना शिम श्रूधारी सदू शका उच चलापी सर्वबक्षी विश्यती जनूमं विना कोलं चपसवस्ते शाम बक्षया मतामं मुसलने वसंसकारा तुम उनके सिस्टम को बदलने की बात करते हो हमने कहा कि गुरुजी बता ये जोट है के नहीं है बला हाँ ये बात तो है कोशिस्त कर रहे न वो परिवर्तन कर रहे है हमने का सदा सत्यम करो अदस्तयागा शांति रपई शुनम्दया बुलेश वलो लूपतवं बहुत देर तक बात विदी इस मंत्र रुपे तो वह बेचारा मेरा इतना बड़ा मुरीद हुआ इतना बड़ा मुरीद हुआ फलाइट के अंदर एक शार नब्वे रुपे की मिलती पेटीज खरी दियेगा तस पंदर रुपे की आपको रुपे मिलेगी लेकिन फलाइट के अंदर एररपर्ट के अंदर आप जाईए तो आपको एक सो चारीज नाश्ता मंगाता है जनाफ फलाइट के अंदर मेरा मुरीद बन जाता है क्यों वो कहा कि आप के अंदर तुम माना हुटा है किसी मुसल्मान से उनका कोई लेना देना नहीं वो Muslim नहीं होते आपकी के तरव गाड़ी वाले होते हैं टोपी होते हैं बस आपकी पगड़ी नहीं बागी टोपी तो है कुटा यूनिफॉर्म तो ही है मैंने का इसी युनिफॉर्म के दुश्मन है सब आपके देखे सरकार ने वह इस तिरपल तलाग को बदलने की बात की गई तीन से जादा एक से अधिक शादी के ओपर बैंड लगा दी गई हमने का एक से अधिक के ओपर बैंड लगाना था तो राजा दसरत को बैंड लगाते श्री रामचंदर जी के वए तो तीन माह है कोशल्या सुमित्रा कही कही श्री कृष्ण जी ने तभी तो 1616-23 बीवियां की उस पर कोई वह रहतराज नहीं आज मुसल्मान अगर एक से दो क कर ले तो भई आपको डर होता है कि इनको बंद करो खतम करो यह कहां का नया कहां का इनसाफ हम लोग मजाक मजाक में बहुत सारी सीरियसे बात है हमने उनसे कर ली तो बहरे कैं वह वह वाले मौलाना नहीं है हमने का वह मौलाना नहीं होते इस नाट मुसलिम मुसल्मानों को बदनाम करने की पूरी ये साधिश है इसलाम तशद्द पसंद नहीं हो सकता जिस नभी की शरीयत में एक से एक लोटा पानी के जगा दो लोट दूसरा लोटा पानी बहाने की अजासत नहीं है अगर आप बठाओ बहाओगे तो फजूल खर्ची में शुमार होगा और पुरान कहता है कि तुम शैथान के भाई हो पानी ज़्यादा बहाने की अजासत जिस शरीयत में नहों उस शरीयत के अंदर किसी का खून बहाने की अजासत कैसे दिया जा सकता बहाँ ये बात हमने का जी ये बात इतना बड़ा मुरीद हुआ जनाब अपने बोटी काट से कहा कि अब्दिल्लाई गुरू जी की हैंड पैग लो और फिर वहां तक रिस्प्शन तक छोड़ो वहां तक छुडवाया हो बताईए एक जलाद एक हंदुस्तान के मुसल्मानों का इंसानियत कामन और शांती का दुश्मन लेकिन किरदार नभी पेश किया गया तो दुश्मन भी आपके गदमों